वीडियो है। इसमें मैं आपको एक बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाला हूँ कि आजकल आप देख रहे होंगे jio का नेट का स्पीड का बहुत प्रॉब्लम चल रहा है। आप लगातार देख रहे होंगे ट्राई ने भी अभी एक अपना बयान जारी किया है कि reliance jio की स्पीड लगातार स्लो ही होती जा रही है। तो jio ने फ़िलहाल एक ऑफिशियल न्यू इंटरनेट की एपीएन की सेटिंग निकाली है, मतलब लॉन्च की है। वो अभी फ़िलहाल अभी सभी के लिए नहीं है, एक्चुअली में ये लीक हुई है और इसके इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ ये सेटिंग। तो अगर इस सेटिंग से आपका फ़ायदा हो या आपकी इंटरनेट की स्पीड बढ़े तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और subscribe ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। चलिए दोस्तों देखते हैं वो apn setting. सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। इसके बाद आपको सिम कार्ड्स, मेरे में सिम कार्ड के अंदर ही है एपीएन का ऑप्शन, इसलिए आपके मोबाइल में अलग-अलग होगा। आप लोगों के मोबाइल में जो भी देख लीजिएगा आप उसको apn setting में ही जाना है, आपको कहीं से भी जाना है apn setting में जाना है। नहीं मिल रहा अगर आपको तो सीधे यहाँ पे एक सर्च कर लीजिए एपीएन, यहाँ से नहीं आएगा, आपको डायरेक्टली ही जाना पड़ेगा। देख लीजिएगा आप, यहाँ आपको सिम वन सेटिंग में एसेस पॉइंट नेम्स, यहाँ आप देख रहे होंगे jio की डिफ़ॉल्ट सेटिंग यहाँ पे मैंने सेट की हुई है, जो डी jio डिफ़ॉल्ट देता है। इसको क्या करना है, आपको जाना है अंदर, इसको डिलीट कर देना है और एक न्यू एपीएन बनाना है। न्यू एपीएन में आप नेम में रखिए, कुछ भी रख सकते हैं आप, नेम तो कुछ भी रख सकते हैं, अपना नाम भी डाल सकते हैं चाहें तो। तो मैं तो यहाँ पे डाल रहा हूँ jio, केवल jio। ओके, एपीएन में आपको करना है jio नेट, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। और इसके बाद आपको सीधे serevr पे आना है। serevr पे आपको डालना है डब्ल्यू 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 डॉट, मोस्टली आपने यूट्यूब के वीडियोस में देखा होगा apn setting चेंज करते हुए कि यहाँ पे ज़्यादातर लोग W W dot Google dot com ही डालते हैं, लेकिन jio ने अभी रिसेंटली ये जो सेटिंग लॉन्च की है apn settings, इसमें इसने चेंजेस किए हैं। इसमें चेंजेस क्या हैं आप देख लीजिए, jio डॉट कॉम, ओके, गूगल डॉट कॉम नहीं रखना आपको, यहाँ पे रखना है W W dot Jio dot com. उसके बाद आपको ओके कर देना है और सीधे mnc, ये मेरे मोबाइल में 871 है, आपके मोबाइल में कुछ भी हो सकता है, फाइव एट फाइव एट हो सकता है, एट फोर वन हो सकता है। तो प्लीज़ इसको मत आप चेंज करिएगा, जो है जैसा है वैसा ही रहने दीजिएगा। फिर इसके बाद आपको APN ऑथेंटिकेशन टाइप में आना है, इसको नन कर देना है। APN टाइप में आना है, APN टाइप में आपको नॉट सेट हटा देना है। यहाँ पे आपको लिखना है default comma X C A P. देख लीजिए ध्यान से दोस्तों, default comma X C A P, और यहाँ ओके कर देना है। यहाँ आपको APN प्रोटोकॉल मिलेगा। इसके बाद APN प्रोटोकॉल में IPv4 सेलेक्ट करना है। एक बार में ये नहीं सेलेक्ट होगा, केवल IP बस लिख के आ रहा है, आप देख रहे, देख पा रहे होंगे। इसको दूसरी बार फिर से सेलेक्ट करना है, तो आ गया अब IPv4। APN रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको IPv4 करना है और सेम वैसा ही करना है। बेरर में आपको आना है, बेरर में आपको LTE सेलेक्ट करना है, केवल LTE। मेरे में बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, आपके मोबाइल में इतने सारे नहीं आ रहे होंगे या आ भी रहे होंगे, लेकिन कुछ जितने भी आ रहे हों उसमें से आपको केवल LTE ही सेलेक्ट करना है। ओके, यहाँ आपको MVNO टाइप, ये है मेन सेटिंग जो jio ने अभी लॉन्च की है। MVNO टाइप में आपको यहाँ SPN सेलेक्ट करना है और MVNO वैल्यू इसी के नीचे आप देख रहे होंगे, यहाँ आपको jio 4G लिखना है। ये आपको ऐसा लिखना है, फर्स्ट लेटर आपका jio का J आपका कैपिटल रहेगा, बाकी स्मॉल रहेगा, फिर 4 स्पेस 4 कैपिटल G, इसको आपको ऐसा ही लिखना है दोस्तों। इसके बाद आपको ओके कर देना है और सेटिंग आप एक बार और देख लीजिए। APN में आपको jio नेट नेम आप कुछ भी रख सकते हैं, सर्वर jio डॉट कॉम ये मेन है, देख लीजिएगा। APN type default comma X cap, APN protocol IPv4, APN roaming protocol IPv4, bearer LTE, MVNO type में आपको SPN, MVNO value Jio 4G। यहाँ से आपको इसको सेव कर देना है ऐसे। नेट आपका ऑन हो गया है यहाँ पे। तो दोस्तों मैं अभी आपको डाउनलोड करके, चलिए मैं अपना फ़ोन अपडेट मांग रहा था, मैं आपको वो करके दिखा देता हूँ स्पीड, अगर हो रहा है डाउनलोड तो।
ये देखिए दोस्तों, ऊपर नोटिफिकेशन पैनल में देखिए आप 1.6 M B, two point three M B per second, two point six, three point six M B per second से डाउनलोड हो रहा है। ये देखिए आप, ये देखिए दोस्तों 3.5 एम बी पर सेकेंड। इससे आपकी 100% स्पीड बढ़ेगी, इसकी गारंटीड है। अगर ये वीडियो आपको हेल्प कर रही हो, अगर स्पीड आपकी बढ़े तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों। पहली वीडियो मेरी प्लीज़ अप्रिशिएट करिएगा आप लोग। ओके, गुड बाय दोस्तों।